अस्वालेकूम, मेरा नाम फातिमा है और मैं मिस्टर मौमद दुमार गौतम की बेटी हूँ मैंने एक बयान दिया था और इस बयान के बाद बहुत सारे लोगों ने सवाल किया है कि क्या जम्यात आपके साथ नहीं है लेकिन मैं यह clarify करना चाहती हूँ कि जम्यात देवन से हमारे साथ है और मैंने कभी doubt ने किया कि जम्यात हमारे साथ नहीं है लेकिन जब मेरा भाई arrest हुआ था उसके बाद situation बहुत challenging हो गई थी और हम लोग depressed, disturbed हो गए थे उसके बाद लगा कि कोई भी हमारे साथ नहीं है क्योंकि जो भी हमारे साथ हो रहा था वो बहुत challenging था जब हम lawyers को call करते थे तो lawyers phone नहीं ठाते थे lawyers update नहीं देते थे हम लोग कभी office जा रहे हैं, कभी jail जा रहे हैं, कभी court जा रहे हैं लेकिन कोई भी हमारे साथ नहीं था उस वक्त लगा कि हम लोग अकेले हैं लगा कि हम लोग तूट रहे हैं हम लोग कोई भी नहीं है जो हमें assist कर सके जब मैं Delhi आई तब मैंने हकेम अधिन अंकल को कॉल किया और मैंने कहा कि मुझे आप से discuss करना है क्योंकि मुझे लगता है कि कोई भी मेरे साथ नहीं है या हमारे साथ नहीं है या हमारे केस को नहीं देख रहा है तब अंकल हमारे घर आय थे और अंकल से हमने frankly बात किया जो भी हमारे doubts थे और uncle से मैंने कहा कि उस वक्त situation बहुत difficult था और हमारे साथ बहुत सारे factors थे जिसके वज़ा से लगा कि हमारे साथ कोई भी नहीं है uncle ने कहा कि जम्यत हमारे साथ है 24 into 7 और miscommunication के वज़ा से doubts create हो गए थे क्योंकि मेरी अबदिल्ला ही discuss करता था कि मुदीन अंकल से और दूसरे लोग के जम्यत में उन से तो मेरा उतनी communication नहीं थी तो misunderstanding या miscommunication के वज़ा से मुझे कुछ बातों के बार में पता भी नहीं था जो मुझे बात में पता चली जैसे uncle अलाबाद भी गए थे expedition भी submit किया है तो बहुत सारे factors हैं जिनके बारे मुझे uncle discussion के बात पता चला और uncle ने बहुत अच्छे तरीके से मेरे doubts को clarify किया और uncle ने ये भी कहा कि जम्यत हमारे साथ है 24 x 7 uncle की बातों से लगा कि मैं गलत सोच रही थी कि हमारे साथ कोई भी नहीं है लेकिन अब मुझे यकीन है और मुझे तसली भी है कि हमारे